हेलो फ्रेंड्स, झारखंड utpad sipahi का फॉर्म ऑनलाइन भरा जाने लगा है। आज 25 तारीख है, आज इसका लिंक एक्टिवेट हो गया है, तो इसको आप आसानी से भर सकते हैं, अपने फ़ोन से ही भर सकते हैं। इसके लिए आपको साइबर कैफ़े जाने की ज़रूरत नहीं है, ना लैपटॉप यूज़ करने का ज़रूरत है और ना ही किसी कंप्यूटर में जाने की ज़रूरत है। आप अपने फ़ोन से आराम से भर सकते हैं। कैसे भर सकते हैं मैं इस वीडियो में पूरा दिखाऊंगा आपको। कुछ छोटे-छोटे स्टेप्स हैं, वो फॉलो कीजिएगा तो आप भर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले अपने फ़ोन का कोई भी ब्राउज़र ओपन कीजिए। अच्छा होगा अगर आप गूगल क्रोम यूज़ करते हैं तो गूगल क्रोम को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद एड्रेस बार में ये सर्च कीजिए जो यहाँ लिखा हुआ है jssc.nic.in। आप ये सर्च कर लेंगे तो आपको ये वेबसाइट खुल जाएगा, जो झारखंड एसएससी का वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, वो खुल जाएगा। ऐसे खुल जाएगा। इसके बाद हम नीचे स्क्रॉल कर लेंगे इसको। जैसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर दिखेगा हमें एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई, है ना। इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं। क्लिक करने के साथ एक नया पेज खुलेगा। इसमें जितना भी इस समय जो जो फॉर्म एप्लीकेबल है वो सारा यहाँ दिख जाता है। जैसे कि एक, एक नंबर, एक नंबर पे ये है, सबसे लेटेस्ट है, यही हमारा है utpad sipahi का, ये डिप्लोमा वाला है और ये सीजीएल वाला है। अभी ये चालू है, आप अभी अप्लाई कर सकते हैं। तो हमें मतलब इससे है, हमें करना है utpad sipahi का, तो अप्लाई नाउ यहाँ पे लिखा है ना, इस पे हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक कर लिए। अभी कहेगा कि ये एक्सटर्नल वेबसाइट पे ले जाएगा, jssc.nic.in से ये बाहर ले जाएगा। तो कोई डरने वाली बात नहीं है, आप आराम से यहाँ ओके दबाइए और आपको ये ऑटोमेटिकली शिफ्ट कर देगा वहाँ पे। ये आ गया। एक यहाँ और स्टेप अप करना पड़ेगा, वो दिखाऊंगा मैं आपको। सबसे पहले जब ये पेज खुलेगा, आप देख रहे हैं ऐसे खुलता है पेज, आपके फ़ोन में ऐसा ही खुलेगा। और यहाँ पे देखिए एक ये ब्लिंक हो रहा है, है ना, एक ये चीज़ न्यू रजिस्ट्रेशन ब्लिंक हो रहा है। बाकी ये सब चीज़ें हैं, हमें करना यही चीज़ है। लेकिन उसके पहले देखिए कुछ नोटिस दिया हुआ है, आप अगर चाहें तो पढ़ सकते हैं इसको। और ये सब देखिए डेडलाइन दिया है टाइम का कि कब तक क्या कर सकते हैं। फॉर्म अप्लाई करने का डेट, स्टार्ट डेट आज से 25 फरवरी, और लास्ट डेट कब है, क्लोजिंग डेट ये है 26 मार्च 2022 रात के 12 बजे तक। Last date of payment, fee डालने का लास्ट डेट 29 मार्च तक, 29 मार्च के रात के 12 बजे तक। इसके बाद और फोटो वगैरह जो अपलोड करना है वो चूँकि पेमेंट के बाद करना होता है तो वो उसका लास्ट डेट है 1 अप्रैल 2022। और अगर आप में कुछ गलती हो गया है तो चार चीज़ों को छोड़कर, चार चीज़ें क्या, आपका नाम, आ, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और एक क्या चीज़ और है बता दूंगा मैं वो, उसको छोड़कर आप बाकी चीज़ें एडिट कर सकते हैं। ठीक है, ये चार चीज़ें नहीं कर सकते हैं। तो वो कर सकते हैं कब तक, 4 अप्रैल तक। ठीक है, और फ़ी वगैरह डालने का डेट जो है यहाँ पे, फ़ी कितना फ़ी लगेगा वो दिया है कि general S general BC OBC सबका सौ रुपया लगेगा और एस सी एस टी का पचास रुपया लगेगा। बाकी जितने भी कैटेगरी आते हैं सबका सौ रुपया लगेगा। ठीक है, ये तो बेसिक बातें हो गई। हम चलते हैं, इसको करते हैं रजिस्ट्रेशन। ठीक है, यहाँ जो ब्लिंक हो रहा है इस पर क्लिक करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्या खुलेगा, देखिए क्या खुलेगा। क्या बोलता है, kindly use laptop PC for registration, है ना। लैपटॉप या पीसी को यूज़ करने बोलता है रजिस्ट्रेशन के लिए, लेकिन आपको वो करने की ज़रूरत नहीं है। इसका सॉल्यूशन क्या है मैं बता रहा हूँ आपको, ध्यान दीजिएगा। प्रेम से यहाँ पर आप ओके दबा दीजिए। ठीक है, आपको फिर से वहीं पेज पे ले आएगा जहाँ से आप चले थे। आप यहाँ देख पा रहे हैं इस जगह ये तीन, एक मिनट, ये तीन डॉट जो है दिया हुआ है, है ना, उस पर क्लिक करेंगे हम लोग। ये क्लिक कर लिए, अब इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ देखिए एक चीज़ है डेस्कटॉप साइट, दिख रहा है आपको डेस्कटॉप साइट यहाँ लिखा हुआ है ना। इस पे जो बॉक्स बना हुआ है ये वाला बॉक्स, इसको हम लोग चेक करेंगे। चेक करने के साथ क्या होता है, हमारा जो ब्राउज़र है ये डेस्कटॉप मोड में चला जाता है, मतलब आपके फ़ोन में ही लैपटॉप या कंप्यूटर का विंडोज़ खुल जाता है। अब आप देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पर खुल गया। अब आप यहाँ आराम से अपना फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, ये स्टेप था, हम लोग इस फॉर्म को भरते हैं, देखते हैं आगे क्या क्या प्रोसेस होता है। सबसे पहले तो ये कुछ जानकारी मांग रहा है, यहाँ पे क्या क्या मांग रहा है देखते हैं हम लोग। ये बोलता है, पहले पूछता है कि have you done payment for J E C C two thousand eighteen, अठारह में जो फॉर्म निकला था उसके लिए क्या आपने पेमेंट किया है। अगर आपने किया है तो यहाँ यस करेंगे और नहीं तो नो करेंगे। हमने नहीं किया है, हम नो करेंगे। अगला है are you an Indian citizen, yes of course, क्या आप भारतीय हैं? भारतीय हैं भाई हम। अगला क्या है, are you a local residence of Jharkhand, Jharkhand के लोकल हैं। अगर आप झारखंड के लोकल हैं तो यस करेंगे, बाहर से हैं तो नो करेंगे। हम झारखंड के हैं तो हम यस करेंगे। यस करने के साथ ही जो है हमारा लोकल रेसिडेंस का सर्टिफिकेट नंबर मांगेगा ये, साथ ही उसका डेट मांगेगा और इशू कहाँ से हुआ वो मांगेगा। ठीक है, देखिए यहाँ, अब देखिए यहाँ मांग रहा है हमसे certificate number of your local residence. ठीक है, जो नंबर है आपको डाल दीजिए यहाँ पर इस बॉक्स में, मैं डाल देता हूँ ये आरसी, कुछ भी डाल सकते हैं, आपका जो रियल है वही डालिएगा। मैं यहाँ कुछ भी डाल देता हूँ ताकि आपको बता सकूँ। ठीक है, मैंने ये डाल दिया। एक कौन बना, कहाँ से निकला है, कहाँ से बना है ये, तो मेरा मान लीजिए सीओ से बना है, सबका डेट वगैरह दिया हुआ है। मैंने एक वीडियो बनाया है इसके लिए कि किस सर्टिफिकेट का डेट कब तक वैलिड है, कब से कब तक बना हुआ होना चाहिए। आप उसको देख लीजिए कि आपके पास जो सर्टिफिकेट है वो एप्लीकेबल है कि नहीं है, अभी वैलिड है कि नहीं है। नहीं है तो अभी अप्लाई कीजिए, कुछ समय में बन जाएगा आपका। ठीक है, एटलीस्ट सी ओ लेवल्स तो बन ही जाएगा। इसके बाद इस सर्टिफिकेट का इशू डेट, कब ये इशू हुआ, सर्टिफिकेट कब इशू हुआ है, हम ये डालना पड़ेगा यहाँ पे। ये हम चूज़ कर लेते हैं कोई भी एक डेट जो सही है आप वही डालिएगा, गलती नहीं कीजिएगा। ठीक है, मैंने ये चूज़ कर लिया। अब अगला क्या है देखते हैं। अगला पूछता है हमसे डिस्ट्रिक्ट ऑफ रेसिडेंस है ना, लोकल डिस्ट्रिक्ट ऑफ रेसिडेंस, किस ज़िला से हैं वो पूछता है। क्योंकि आप यहाँ लोकल दिए हुए हैं इसीलिए हमसे ये पूछ रहा है। तो हम ये क्लिक करेंगे, हम जिस ज़िले के हैं वो दे देंगे, डाल दिया। जेंडर पूछ रहा है वो डाल दिया। और पूछ यहाँ देखिए पूछ रहा है मैट्रिक जो है आपने झारखंड से किया है कि नहीं, आपने मैट्रिक जो है वो झारखंड से किया है कि नहीं, ये डालना ज़रूरी है। अगर आप जनरल कास्ट के हैं तो आपको जब मैट्रिक जो है झारखंड से किए हैं तभी आप ये फॉर्म भर सकते हैं, अदरवाइज नहीं भर सकते हैं। तो ठीक है, हमने किया है, हम यस करेंगे, आगे बढ़ेंगे। अगला पूछता है हमसे रिजर्वेशन कैटेगरी, ठीक है, ये क्या है वो डाल देते हैं, मेरा ई बी सी वन रहेगा। आगे है एक्स सर्विसमैन, तो वो हम नहीं हैं तो इसको हम नो करेंगे। उसके बाद है do you claim reservation sports quota, नहीं भैया हम खेलकूद हमको नहीं आता तो इसको हम नहीं करेंगे। अगला ये इंपॉर्टेंट है, देखिए knowledge of local custom language and surrounding of Jharkhand state, Jharkhand का जो लोकल कस्टम लैंग्वेज है, क्षेत्रीय भाषा है, वो आपको जानकारी है कि नहीं, तो आपको तो यहाँ यस करना पड़ेगा। यस कीजिए, यस किया और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ मांगा है, ठीक है, तो आपका जो डेट ऑफ बर्थ है आपको वो फिट करना है, है ना, आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो फिट कीजिए, सही भरिएगा और याद रखिएगा, बाद में आपका यही पासवर्ड बनेगा, ठीक है। मैं डालता हूँ इसको, इस बॉक्स को हम लोग चेक करेंगे। इस बॉक्स को चेक करने के बाद जो है इसको हम प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, ठीक है। ये हमने क्लिक किया, क्या पूछता है, you should accept the declaration. अच्छा मैंने चेक नहीं किया था क्या इसको, इसको टिक करना होगा, देन प्रोसीड करना होगा। ये कर दिया तो ये मेरा खुल गया, ठीक है। अब यहाँ से आगे हम लोग भरेंगे और आगे बढ़ेंगे। इस पेज के हर इन्फॉर्मेशन को ध्यान से भरना है, खास करके नाम वगैरह, क्योंकि उसमें सुधार का गुंजाइश नहीं होता है, इसलिए ध्यान से भरिएगा। चलिए मैं भरता हूँ इसमें। मेरा नाम क्या है, रमेश। आप कुछ भी डालिएगा, यहाँ पे कैपिटल ले लेगा, ठीक है, रमेश कुमार। अगला क्या पूछ रहा है, फादर्स नेम, तो फादर्स नेम भरिए यहाँ पे। और देखिए क्या लिखा है, आपका जो नाम है वो मैट्रिक के, जो मैट्रिक में है ना उसी के हिसाब होना चाहिए, जो मैट्रिक सर्टिफिकेट में आपका है, मैट्रिक के मार्कशीट में है, वही होना चाहिए, दूसरा फिर गलत हो जाएगा, ठीक है। मैं फादर नेम डाल रहा हूँ। अगला क्या है, मदर्स नेम, जो माँ का नाम डाल सकते हैं आप। ये हो गया। जेंडर क्या है, अगला क्या है, जेंडर है, मेल मैंने डाला है पहले, वही ले लिया है। ये क्या सेलेक्ट करने बोल रहा है देखते हैं, हाँ मैरिड है कि नहीं है, तो हम तो अनमैरिड हैं, ये डालेंगे। अगला क्या मांग रहा है यहाँ पे, रिजर्वेशन कैटेगरी, आप किससे आते हैं, ठीक है। वहाँ पहले डाले थे हम लोग रेसिडेंस, रेसिडेंस का सर्टिफिकेट दिए थे, यहाँ पर कास्ट का मांग रहा है, ठीक है। कास्ट का भी देना होगा, सर्टिफिकेट नंबर, उसका इशूइंग अथॉरिटी और डेट। तो कास्ट का देता हूँ मैं, यहाँ पे कुछ डालता हूँ, slash something number, okay. ये भी मैं सी ओ से लेता हूँ, सी ओ का बना मान लेता हूँ। और इसका डेट क्या है, डेट ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, जो डेट क्राइटेरिया है उसी में डालेंगे हम। चलिए डाल देता है, ये हो गया। अब क्या मांग रहा है, Aadhaar card, Aadhaar card number, ठीक है। यहाँ देखिए, यहाँ आधार कार्ड नंबर मांगा है, लेकिन ये मैंडेटरी नहीं है, आप देंगे तो भी ठीक है, नहीं देंगे तो भी ठीक है, लेकिन आइडेंटिफिकेशन मार्क मांगा है, ये ज़रूरी है, कम से कम एक आपका पहचान चिन्ह है ना, चेहरे पर कहीं तिल वगैरह होगा तो वो डाल सकते हैं। चलिए मैं डालता हूँ मोल, जो तिल होता है उसको मोल कहते हैं ना, mole mark on left cheek, left hand कर दीजिए, जहाँ भी आपका मोल है वो लिख दीजिएगा। एक ही मांगा है, एक ही ज़रूरी है, दो मांगा है, अब दो अगर दिख रहा है आपका सामने दिख रहा है तो दो दे दीजिए, नहीं है तो एक कम से कम, कम से कम एक तो देना ही पड़ेगा। अगला है आपका option for language paper two, क्षेत्रीय भाषा जो है वो आपको देना है यहाँ पे, तो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, क्लिक कीजिए, बहुत सारा खुल जाएगा। आपका जो भी क्षेत्रीय भाषा है आप वो डाल दीजिए। मेरा तो Khortha है, मैं Khortha टच करूँगा तो ये Khortha आ गया। अब यहाँ पे एड्रेस देना है, ठीक है, एड्रेस दे रहा हूँ यहाँ पे, आप इसको डाल दीजिए एड्रेस को। आप क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, एजुकेशन डिस्ट्रिक्ट, आप टेंथ कहाँ से किए हैं वो दे दीजिए, city school Dhanbad board, JAC board, year of passing दो हज़ार दो में दिया तो कब पास करूँगा, अठारह साल ना पंद्रह साल, सत्रह, सत्रह, सत्रह में, percentage of marks sixty nine percent, okay. ये सब करने के बाद हम नेक्स्ट करेंगे तो हमारा पेज नेक्स्ट खुलेगा। आ गया, इतनी सारी चीज़ भरी हुई हैं। और यहाँ पे देखिए सिंपल हो गया। आप सिंपल आप यहाँ पे इसको टिक करके, है ना, टिक करके यहाँ कैप्चा कोड डाल के सबमिट करेंगे तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। आपका जो नंबर है, रजिस्ट्रेशन नंबर, वो सारा आपके फ़ोन में मेल में आ जाएगा, ठीक है। डालते हैं हम लोग इसको, कैप्चा कोड डालिए यहाँ पे सिक्स सेवन एस, यहाँ पे स्मॉल कैपिटल ध्यान रखिएगा, वो ज़रूरी होता है, केस सेंसिटिव होता है ये चीज़, ठीक है। डाल दिया हमने, अब इसको हम लोग सबमिट करेंगे। सबमिट ले रहा है, ये देखिए सबमिट हो गया, हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर आ गया, ठीक है। इसको हम लोग नोट कर लेंगे। देखिए मैसेज भी आ गया, हमने इसको स्क्रीनशॉट ले लिया एक छोटा सा, ताकि सेव रह जाएगा। अब इसके बाद हम लोग प्रोसीड करेंगे, प्रोसीड अब देखिए यहाँ पर क्या है, एप्लीकेशन नंबर है, डालेंगे हम लोग यहाँ पे। मेरा नंबर डालता हूँ अपना two one double zero five two जो भी नंबर है, और डेट ऑफ बर्थ जो आपका रियल था वो डालिएगा। मैंने क्या डाला था, 2002 में डाला था ना, 2002 का जुलाई का 15, वही था ना, देखता हूँ शायद वही था, भूल गया मैं। Nine two X three one two log in. क्या हुआ, खुला क्या? हाँ खुल गया, ठीक है। अब जो है यहाँ से हंड्रेड रुपीज़ पे करना पड़ेगा, ठीक है। हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे करें, जो फ़ी है वो फ़ी डालना होगा। और फ़ी डालने के बाद, समझिए बात को, फ़ी डालने के बाद चौबीस घंटे के बाद जो है फ़ोटो वगैरह हम लोग अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। फ़ी डालने के चौबीस घंटे बाद हम लोग फ़ोटो वगैरह अपलोड कर सकते हैं, अभी नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे नाउ करेंगे तो बहुत सारा खुलेगा, आपको करके दिखाते हैं कैसे करते हैं। सो यहाँ पे नाउ पे क्लिक करेंगे हम लोग, बैंक का एस बी आई कलेक्ट का वेबसाइट खुलेगा, ठीक है। देखिए खुला ना, यहाँ टिक करेंगे, इसको प्रोसीड करेंगे। अब यहाँ पे इजी खुल गया। अब हम इसमें आएंगे कैटेगरी में, तो किसके लिए कर रहे हैं, तीन चीज़ खुला है ना, तीनों को फॉर्म भरा रहा है अभी। तो हम लोग किसके लिए कर रहे हैं, J J E double C E इसके लिए कर रहे हैं। ये डाला, यहाँ हमारा एप्लीकेशन नंबर जो है वो डालेंगे हम टू वन डबल ज़ीरो क्या था, five two nine three, five two nine three, submit. मेरा जो फॉर्म में भरे थे वो सच आ जाएगा यहाँ पे। ये क्या बोल रहा है, payment for e this commence from twenty six February, आज से नहीं होगा, ये छब्बीस फरवरी कल के, के बाद ये पेमेंट लेगा, ठीक है। तो आज का वीडियो यहीं तक, आगे का जैसे होता है मैं उसे आपको बता दूंगा। पेमेंट डालिएगा, फिर फ़ोटो डालना होगा, उसके बाद आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा, सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और ऑल द बेस्ट.